कांगड़ा कोऑपरेटिव बैंक में जिस प्रकार से लोन का आवंटन हुआ और करोड़ों रुपए के लोन लिए गए, 35 प्रतिशत के करीब उनका एनपीए था, जो मुझे पिछली बार का याद है। अब उसमें एमडी से मेरी चर्चा हुई, चेयरमैन साहब से मेरी चर्चा हुई। चर्चा होने के बाद तकरीबन अब थोड़ा सात प्रतिशत के करीब लोन जो एनपीए वो कम हुआ है। लेकिन ऐसे लोगों द्वारा लोन लिए गए 20 करोड़, 30 करोड़, 35 करोड़, और लोन की जो प्रक्रिया है वो तोड़ मरोड़ कर पेश की गई। ऐसी परिस्थितियों में बैंक फिर भी प्रॉफिट कमा रहे हैं, लेकिन जो डिफॉल्टर है, जो बड़ा लोन लेते हैं, दिखाते कुछ और है, करते कुछ और है, ऐसे लोगों पर लगाम लगनी चाहिए। इस विषय के बारे में हम गंभीरता से विचार करेंगे और जो संभव होगा इन चीज़ों को रोकने की हम कोशिश करेंगे, क्योंकि 20 महीने पहले जो व्यवस्था परिवर्तन का दौर था, उस दौर में और सुधार करते हुए माननीय हमारे विपिन परमार जी ने कहा कि पंचायती राज संस्थाओं में तकनीकी सहायक नहीं है, ये सब नहीं है। इसी चीज़ों के लिए तो हमने व्यवस्था परिवर्तन करना है। और मैं आपको कहना चाहता हूं कि जहां अभी कर्मचारियों की, जहां पंचायती राज में जो कमी है, उसके बारे में विभाग से पूरा लोगों जो सीट्स वैकेंसीज पोजीशन मंगाई जाएगी और उस पर आगे गौर किया जाएगा।